दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं संविदा जीएनएम एएनएम भर्ती परीक्षा ड्रेस कोड क्या रहेगा, ई ऑप्शन यानी कि पांचवा जो ऑप्शन है वो क्या है, उसका प्रमाण भी दिखाने वाला हूं, किस तरीके से पांचवा ऑप्शन आपको नजर आएगा और उसमें आपको क्या भरना है। परीक्षा में ज़रूरी चीज़ें यानी परीक्षा देने के लिए जब आप लोग जा रहे हैं अपने घर से तो परीक्षा में क्या-क्या आपको चाहिए होगा, वो फ्री बस यानी कि जो राजस्थान रोडवेज की फ्री बस सुविधा मिलेगी या नहीं मिलेगी उस पर भी बात करने वाले हैं। निगेटिव मार्किंग कितनी है उस पर भी बात करने वाले हैं और तमाम तरीके से जो पेपर किस तरीके से आपको हल करना चाहिए, क्या इसके कट ऑफ अंक जो हैं वो रह सकते हैं, वो हम आप लोगों को बताने वाले हैं। इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा और पूरा वीडियो है बिना स्किप किए आप लोगों को देखना है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को और सब तक ये जानकारी शेयर कर दीजिए। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को है परीक्षा से डेढ़ घंटे पहले पहुंचना है, ठीक है दोस्तों, डेढ़ घंटे पूर्व पहुंचना है, ये आप लोग ध्यान रखें। समय का सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि समय पर पहुंचना। अगर समय पर ही नहीं पहुंचोगे तो ड्रेस कोड, पेपर कैसे करना, वो कोई चीज़ें मायने नहीं रखेगी। सबके लिए बता रहा हूँ, डेढ़ घंटे पहले परीक्षा केंद्र है, सेंटर है, उस पर पहुँच जाना है हर हाल में, ठीक है दोस्तों, डेढ़ घंटे पहले। अगर आप लोग डेढ़ घंटे पहले नहीं पहुँचेंगे तो ये क्या होगा, आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। दोस्तों देखिए दोस्तों, जैसे जीएनएम की परीक्षा 10 बजे है तो 9 बजे ये लोग क्या करेंगे, 9 बजे, 10 बजे, 10 बजे परीक्षा है, 9 बजे ये गेट बंद कर देंगे। कहाँ के गेट बंद होंगे? परीक्षा सेंटर के, परीक्षा केंद्र के। फिर अगर आप लोग नौ बजकर दो मिनट पे, एक मिनट पे, नौ बज के पाँच मिनट पर भी पहुँचे तो आप लोगों का कोई बहाना नहीं चलेगा। भले ही आप लोग कहें कि मेरा बस लेट हो गया था, मेरी ट्रेन लेट हो गई थी, मेरे पेट में दर्द था या मेरे कोई और परेशानी थी, लूज मोशन हो गए थे, लेकिन कोई भी बहाना आप लोगों का नहीं चलेगा नौ बजे बाद। और जैसे एएनएम की परीक्षा तीन बजे है तो दो बजे बाद कोई भी बहाना नहीं चलेगा, चाहे कुछ भी लेट हो भाई, ठीक है, किसी भी कंडीशन में आप लोगों को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। इसीलिए कह रहा हूँ डेढ़ घंटा पहले पहुँच जाना। और डेढ़ घंटा पहले पहुँचने में अगर थोड़ा सा आपको समय लग रहा हो तो एक घंटा पहले तो ज़रूर पहुँच जाना, ठीक है भाई, नहीं तो वहाँ पर कबूतर उड़े हुए मिलेंगे, कोई एंट्री नहीं दी जाएगी। और ये कम से कम रोने धोने की जो तस्वीरें हैं कि भाई मेरे को मैं नौ बजे करके दो मिनट पर पहुंचा या नौ बज के चार मिनट पर पहुंचा, मुझे प्रवेश नहीं दिया गया, ये ऐसी तस्वीरें नहीं आनी चाहिए। अपने समय पर परीक्षा सेंटर पर पहुंचे, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ यही है कि समय पर पहुंचना। डेढ़ घंटा पहले बुलाया गया है, लेकिन परीक्षा शुरू होने के एक घंटे पहले गेट जो बंद कर दिया जाएगा, किसी को भी यहाँ पर अनुमति नहीं दी जाएगी। आप लोगों की परीक्षा ओएमआर पर होगी। किस पर होगी? ओएमआर पर। आप लोगों को नीला पेन लेकर जाना है, आगे और भी बता दूंगा क्या क्या चाहिए। वो जो गोला है उसको पूरा काला करना है, ओएमआर बेस्ड होगी, ठीक है साथियों। अब यहाँ पर देखिए जो आप लोगों का ड्रेस कोड है वो देखिए, coat, tie, muffler, jacket, jerkin, blazer, shawl आदि पहनकर नहीं आए, ठीक है भाई। घर से तो आप लोग ये पहनकर जा सकते हो, coat, tie, muffler, jacket, jerkin, blazer, shawl, घर से तो पहन के आप लोग जाओगे ही क्योंकि सर्दी का समय है। लेकिन परीक्षा के अंदर जब आप लोग जाएंगे, परीक्षा सेंटर के अंदर, तो आप लोगों को ये बाहर ही निकाल करके जाने होंगे, ठीक है भाई। अब परीक्षार्थी शर्ट बिना जेब वाली गर्म जर्सी, स्वेटर जिसमें बड़े बटन नहीं लगे हो पहन कर आए। शर्ट पहन सकते हो, जीन्स पहन सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऐसी शर्ट या स्वेटर गर्म जर्सी नहीं हो जिसमें बड़े बटन लगे हो, ठीक है। बड़े बटन, विशेषकर महिलाएं ध्यान दें, क्योंकि आप लोगों की जो जो जर्सी वगैरह आती है, जैकेट वगैरह आती होगी, तो बड़े बटन लगे होते हैं ना, ठीक है, बड़े बटन लगे होते हैं ना, तो उसको नहीं पहन करके जाना, बड़े बटनों वाली को, ठीक है। गर्म जर्सी पहन सकते हो, स्वेटर पहन सकते हो, लेकिन उसमें बड़े बटन ना लगे, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। दूसरी बात, महिलाएं अपने बालों में रबर बैंड या साधारण किस्म की हेयर पिन लगा कर आ सकती हैं। विशेषकर महिलाएं ध्यान दें, जो आप लोगों के बाल हैं, ठीक है भाई, उसमें रबर बैंड लगा सकते हैं, जो साधारण किस्म का आता है ना, वो जो फैंसी टाइप के नहीं आते आजकल के, जो बना लेती हैं महिलाएं, क्योंकि मैं इतना परिचित नहीं हूँ साथियों, ठीक है, क्या क्या उनके नाम होते हैं, गलत भी बोल दूँ तो थोड़ा समझ लेना आप लोगों कि जो साधारण रबर बैंड है ना वो लगा कर आना है। महिलाएं जो महंगे किस्म के जो आते हैं ना हेयर पिन वगैरह, महंगे वाले जो अलग ही दिखते हैं, मतलब वो नहीं लगाना, बड़े टाइप का जो आता है ना, किसी अतर फैंसी टाइप के आते हैं वो नहीं, साधारण आप लोग रबड़ बैंड लगा लेना या हेयर पिन लगा लेना बालों को बांधने के लिए, ठीक है ना, साधारण किस्म के हों। परीक्षार्थी मास्क भी आवश्यक रूप से पहनकर, मास्क आप लोग लगा सकते हैं। परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र पर तलाशी के समय अपना गर्म जर्सी स्वेटर उतार करके तलाशी देनी होगी। आप लोगों को जो भी परीक्षा में जब जांच करेंगे, मान लो विजिलेंस की टीम आती है या फिर वहाँ के जो टीचर्स जिनकी इनविजिलेटर जिनकी ड्यूटी होगी, अगर वो आप लोगों को चेक करें तो आप लोगों को देखिए ये सारी चीज़ें उतार करके तलाशी देनी होगी, गर्म जर्सी स्वेटर उतार करके, ठीक है दोस्तों। परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर आने की अनुमति है, यानी कुछ भी पहन सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखें कि उसमें बड़े बटन ना लगे हों, ठीक है साथियों, ये है।
अब जो महिला अभ्यर्थी वो ध्यान दें कि परीक्षार्थी लाख कांच की पतली चूड़ियों के अलावा किसी भी प्रकार के जेवरात यथा अन्य प्रकार की चूड़ियां, कान की बाली, अंगूठी, ब्रेसलेट आदि पहनकर नहीं आएंगे। महिला अभ्यर्थी ध्यान दें, आप लोगों जो हाथों में चूड़ी होती है वो आप लोगों को क्या करना है, लाख की हो कांच की हो, ठीक है ना, लाख की हो कांच की हो, उनको पहनने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कान की बाली, कानों में जो पहनते हैं वो, अंगूठी, ठीक है, हाथों में अंगूठी और जो ब्रेसलेट जो है वो आप लोगों को पहन करके नहीं जाना। अब महिलाओं को मैं इसलिए कह रहा हूँ ये बात क्योंकि ये ड्रेस कोड में भी शामिल है। दूसरी बात, मान लो कोई महिला कान की बाली पहने हुए है, ठीक है, अब वहाँ पर क्या होगा, मान लो आपको कहें कि ये बाली अलाउड नहीं है, आप लोग परीक्षा सेंटर के अंदर चले गए, फिर आप लोगों को कहेंगे कि अब इसको निकलवा करके आओ। पहली बात तो जब आप लोग सेंटर पर जा रहे हैं, अंदर आप लोगों को एंट्री दी जाएगी, उसी समय ये सारी चीज़ें देख ली जाएंगी, ठीक है। फिर आप लोगों को मान लो ऐसी जगह सेंटर आ गया कि आप कान की बाली को नहीं निकल रही आप लोगों से, फिर क्या करेंगे, कोई सुनार की दुकान देखेंगे, शॉप देखेंगे। अब आसपास वो शॉप नहीं हुई, इतने में नौ बजे गेट बंद, इतने में दो बजे गेट बंद एएनएम के लिए, फिर किस तरीके से कहाँ जाओगे आप। तो ध्यान रखें महिलाएं, इस तरीके के कान नाक इनमें जो है जेवरात पहन करके नहीं जाना, ठीक है, समझ में आ गया। जीन्स वगैरह पहन सकते हैं, गर्म जर्सी स्वेटर पहन सकते हैं, बस बड़े बटन ना लगे। महिलाएं ध्यान दें, आप लोगों का जो गर्म पहनने का वस्त्र होगा, जैकेट होगी या जो भी हो, उसमें बड़े बटन ना लगे, जो चेन वाला सिस्टम है ना वो चल जाएगा, ठीक है ना। अब ये हो गई बात। अब देखिए, परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की घड़ी, घड़ी आप लोगों को अलाउड नहीं है, ठीक है ना। कभी ये सोचो कि यार मैं तो टाइम देखूंगा या टाइम देखूंगी कितना बच गया, मेरा पेपर कितना हल हुआ, तो घड़ी अलाउड नहीं है किसी भी प्रकार की, घड़ी नहीं पहन के जाएं, घर से ना पहन के जाएं। सैंडल, मोजे, जूते वगैरह आप लोग पहन पाएंगे, ठीक है ना, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा, ताबीज, ये सारी चीज़ें आप लोगों को घर ही छोड़ करके जानी है, ठीक है साथियों। क्या क्या, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा, ताबीज, cap, hat, stole, shawl, muffler आदि, ठीक है, ये हटा देने हैं आप लोग को, ठीक है साथियों। तो ये है जो सिख समाज के अभ्यर्थी हैं, ठीक है ना, जो सिख समाज के अभ्यर्थी हैं वो आप लोग आपकी जो धर्म में कड़ा, कृपाण, पगड़ी ये आप लोग पहन करके जा सकते हैं, ठीक है ना भाई। सिख समाज के अभ्यर्थी अपना जो धर्म का जो रूप है और धर्म में जो चीज़ें प्रचलित हैं, जिस तरीके से कड़ा है, कृपाण है, पगड़ी है, वो पहन करके जा सकते हैं, ओनली ऑन सिख समाज के अभ्यर्थी। ठीक है दोस्तों, आप लोग थोड़ा पहले ही उपस्थित हो जाएं जो सिख समाज के अभ्यर्थी हैं, ताकि आप लोगों को जांच करके वो लोग अंदर प्रवेश दे दें। ठीक है साथियों, ड्रेस कोड में नहीं आने पर आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आप लोग ध्यान रखें ड्रेस कोड का। अब समझ में आएगा ड्रेस कोड किसको क्या है। अब दोस्तों जो जीएनएम की परीक्षा है वो 10 बजे से है। कितने बजे से है? 3 फरवरी को 10 बजे से है। आप लोगों को 9 बजे बाद एंट्री नहीं मिलेगी। क्या? 9 बजे बाद एंट्री नहीं मिलेगी, इस बात का ध्यान रखें। 9 बजे बाद कोई एंट्री नहीं मिलने वाली। डेढ़ घंटा पहले पहुंच जाओ, फायदे में रहोगे। परीक्षा डेढ़ घंटे की होगी आप लोगों की, 90 मिनट मिलेंगे 11:30 तक। एएनएम की जो परीक्षा है 3 बजे से शुरू होगी, आप लोगों की 2 बजे गे, गेट पर एंट्री बंद हो जाएगी। 2 बजे बाद किसी को भी कोई एंट्री नहीं दी जाएगी एएनएम में। कहीं कोई भी बहाना, कोई भी आप लोगों का जेन्युइन रीजन ही क्यों ना हो, किस कारण से लेट हुए तो वो भी नहीं माना जाएगा। इसका मतलब ये है समय से पहुंच जाएं। ठीक है, अब ये हो गई। आप लोगों को एडमिट कार्ड लेकर के जाना है। अब परीक्षा में क्या-क्या चाहिए वो आप लोग देखिए दोस्तों। एडमिट कार्ड पहली बात तो, ठीक है ना, एडमिट कार्ड चाहिए पहला। दूसरा आधार कार्ड, दूसरा क्या चाहिए? आधार कार्ड। दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ हो गई पेन। पेन कितने? दो ले जाना आप, एक मत लेके जाना क्योंकि वो नहीं चला मान लो एक पेन, तो फिर कहाँ जाओगे, किससे मांगोगे कि मेरे को पेन दे दो। बच्चों वाली कहानियाँ नहीं करनी है कि यार तुम मेरा पेन नहीं चल रहा पेन दे दे, ठीक है ना। तो दो पेन लेके जाने। पेन कौन से? नीला, ठीक है, ब्लू पेन, नीली स्याही वाला पेन, ठीक है साथियों, दो पेन लेके जाने। चौथी चीज़ है पासपोर्ट साइज फोटो, ठीक है। पासपोर्ट साइज का मतलब जो छोटी फोटो नहीं आती इस तरीके से छोटी फोटो वो। अब ये फोटो अगर किसी को एएनएम और जीएनएम दोनों परीक्षाएं देनी है तो आप लोग दो फोटो लेके जाएं, लेकिन मैं सबको कहूँगा दो फोटो ले जाएं। आप लोग जो पी फोर साइज है वो दो फोटो लेकर के जाएं। कितने? दो फोटो। दो इसलिए कह रहा हूँ, अगर कोई एक लेके जा रहा, मान लो आपके पास एक ही है यार कि मेरे पास एक फ़ोटो चल जाएगी, क्यों 70-80 रुपये खर्च करूँ, क्योंकि वो तो 8 निकाल के देंगे 80 रुपये में या 40 रुपये में 5 निकाल के देंगे, तो वो तो काम आ जाएंगे। लेकिन फिर भी अगर आप लोग नहीं खर्चना चाहते पैसा, किसी के पास एक फ़ोटो ही है आपकी पी फोर साइज इस तरीके की, तो एक ले जा सकते हो अगर एक परीक्षा देनी है तो, और दोनों परीक्षा देनी तो दो लेके जाओ। और जो एक फ़ोटो लेके जा रहा है वो ध्यान रखे भाई, वो एक फ़ोटो को गुमा मत देना, कहीं बस में गिरा दो, कहीं ट्रेन में गिरा दो, कहीं मान लो पर्स में रखी हुई है और फिर वो कहीं किसी को पैसा दे रहे हो किराए भाड़े का, खाने पीने का, और वो गिर जाए फ़ोटो, फिर देखो यार मेरा तो फ़ोटो गायब हो गया, तो वहाँ पे फोटोग्राफर नहीं बैठा रहेगा कोई आपके लिए परीक्षा केंद्र पर कि ले भाई इसकी फ़ोटो खींचो बना करके दो, ये चिपकाएगा एडमिट कार्ड पे। ठीक है, जो एक फ़ोटो ले जा रहा है वो इस बात का भी ध्यान रखे कि उसे लेके जाए सही तरीके से, वो गिरे ना, कहीं खोए ना, गुम ना हो, ताकि आपको दिक्कत ना हो। और वैसे मैं कह रहा हूँ दो फोटो, ठीक है, ताकि मान लो एक गुम हो जाए तो एक तो बच्चे चिपकाने के लिए, ठीक है साथियों। तो ये चार चीज़ें हो गई आप लोगों की परीक्षा के लिए। अब बात कर लेते हैं साथियों कि आप लोगों को जो आधार कार्ड जो है, आधार कार्ड लेके जाना ओरिजिनल, क्या ओरिजिनल, ठीक है साथियों, ये आप लोगों को ओरिजिनल आधार कार्ड लेकर के जाना है, ठीक है। एक उसका फोटो भी करवा लें आप लोग, क्या फोटो भी करवा लें, ठीक है दोस्तों, एक उसका फोटो भी करवा लें और एक आधार कार्ड आप लोगों को निश्चित तौर पर लेके जाना। अब आधार कार्ड में एक समस्या है, जिनकी जो भी अभ्यर्थी जिनके आधार कार्ड में मान लो जैसे सन लिखा है, मान लीजिए किसी की जन्म तिथि है पाँच दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे, तो आपके आधार कार्ड में मान लो लिखा है सिर्फ उन्नीस सौ पचानवे, ठीक है भाई, आपके आधार कार्ड में जैसे लिखा है उन्नीस सौ पचानवे, यानी कि वो पाँच बारह नहीं लिखा, उन्नीस सौ पचानवे लिखा है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को क्या करना है कि आप लोगों को एक ऐसा डॉक्यूमेंट लेके जाना है जिसमें आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ हो, क्लियरली मेंशन हो, यानी कि वो नजर आए। अब वो कौन-कौन से हैं, PAN, PAN card, passport, driving licence और वोट डालने का मतदाता पहचान पत्र। ये उन लोगों के लिए है जिनके आधार कार्ड में केवल सन लिखा है, यानी किस साल में आप लोग पैदा हुए वही साल लिखा हुआ है आधार कार्ड में, वो डेट नहीं लिखी है आपके आधार कार्ड में जिस तारीख को आप पैदा हुए, जो, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है। तो ऐसे अभ्यर्थी PAN, PAN card, passport, driving licence या फिर वोटिंग कार्ड ले जा सकते हैं। बाकी सभी के लिए आधार कार्ड मस्ट होगा, ठीक है, आधार कार्ड मस्ट होगा, ओरिजिनल आधार कार्ड आप लोग लेकर के जाएं, ठीक है भाई। ये समझ में आ गया। डेढ़ घंटे से पहले पहुंचना है, एक घंटा पूर्व जो है परीक्षा केंद्र का गेट है, द्वार है, वो बंद कर दिया जाएगा। किसी भी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखें। कोई भी बहाना, कोई भी कारण नहीं चलेगा, ठीक है साथियों। ड्रेस कोड मैं बता चुका हूँ क्या पहन के जाना है। गर्म जर्सी स्वेटर पहन के जा सकते हैं, सोल वगैरह ओढ़ के चले जाना, लेकिन परीक्षा सेंटर पर ये चीज़ें अलाउड नहीं होंगी, इसलिए उसको बाहर ही रख करके जाना होगा। ड्रेस कोड मैंने समझा दिया है। अब दोस्तों देखिए, जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है वो एक माह से अधिक पुराना ना हो, ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, एक माह से अधिक पुराना नहीं हो पासपोर्ट साइज फ़ोटो। किसी के पास है तो वो देखिए चिपकाना पड़ेगा, ले जा भी सकते हो, लेकिन इसमें लिखा गया स्पष्ट तौर पर कि एक महीने से ज़्यादा पुराना पासपोर्ट साइज फ़ोटो नहीं हो, ठीक है साथियों। ये है आप लोगों का वहाँ पर परीक्षा सेंटर पर बायोमेट्रिक की जाएगी, ठीक है दोस्तों, फेस रिकग्निशन, ठीक है, आपके पूरा फोटो लिया जाएगा क्योंकि आधार कार्ड से मैच इन्होंने कर दिया है, और उसके आधार पर आपको एंट्री दी जाएगी, ठीक है। और बायोमेट्रिक अंगूठा, महिलाएं ध्यान दें, अगर किसी ने जो मेहंदी वगैरह वो ना लगा के लेके जाएं, ठीक है ना, क्योंकि अंगूठे वगैरह का चिन्ह ये लोग लेंगे तो फिर अंगूठे के निशान नहीं आएंगे, ठीक है, तो मेहंदी वगैरह से बचना आप लोगों को, ठीक है ना, ये भी महिलाएं ध्यान रखें।
अब देखिए, घड़ी नहीं पहन करके जाना, मैं बता ही चुका हूँ, घड़ी नहीं पहन कर आए, नीले रंग का पेन लेकर के जाना है। और पानी वगैरह की बोतल, purse, bag, geometry box, pencil box, plastic pouch, calculator, तख्ती, पैड, गत्ता, pen drive, rubber, log table, scanner, किताबें, नोटबुक, पर्चियाँ, ये कोई भी चीज़ जो है आप लोगों को लेकर के नहीं जानी, ठीक है। और ये जो मामा जयंती गुटखा खाने वाले भाई, ये बाहर ही खा करके चले जाना, ठीक है, बाहर ही रख जाना इसको, इस बात का भी ध्यान रखें, ठीक है दोस्तों। पैसे वगैरह लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है पैसे वगैरह, ठीक है ना। पैसे खुले वगैरह जो भी है ना, वो चिल्लर वगैरह और नोट जो है ना कागज़ वाले, वो लेके जा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस ये चीज़ें नहीं लेके जानी, पानी वानी कोई अलाउड नहीं होगा, पर्स बैग वगैरह सारी चीज़ें बाहर रखनी होगी, ठीक है साथियों। अब देखिए ड्रेस कोड के बारे में हमने बता दिया है, सारी चीज़ें आप लोगों को बता दी हैं। मास्क भी आप लोगों को लगा करके जाना है। परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र पर तलाशी के समय अपना कोट, गर्म जर्सी, स्वेटर उतार कर तलाशी देनी होगी। आप लोगों को देखिए उन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर अपनी वेशभूषा में आने की अनुमति होगी। और आप लोगों की जो ड्रेस है उसमें किसी प्रकार के ब्रोच, जड़ाऊ पिन, बैज या फूल आदि लगाकर आने की अनुमति नहीं होगी, ठीक है भाई। फूल वगैरह, ब्रैच, ब्रोच, जड़ाऊ पिन ये बैज वगैरह लगाने की अनुमति नहीं होगी। ये सब बता दी है, महिलाओं के लिए हमने बता दिया है। लाख कांच की पतली चूड़ियाँ पहन सकती हैं आप लोग। इसके अलावा किसी भी प्रकार के जेवरात पहनकर आने की अनुमति नहीं होगी। जेवरात का विशेषकर ध्यान रखें, ये आप लोग देखें। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की घड़ी, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयर पिन, गंडा, ताबीज ये नहीं पहन करके आए, ठीक है दोस्तों। जूते, सैंडल और मोजे छोटे टखनों के पहन कर आ सकते हैं ना, ठीक है ना। जूते हों, सैंडल हों, और जो स्पोर्ट्स वाली जो छोटी जुराबें होती है ना, वो पहन सकते हो आप, ठीक है भाई। जूते के ऊपर जुराबे वगैरह पहन लेना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मोजे छोटे टखनों के बराबर हों, ठीक है ना, छोटे टखनों के बराबर उसके साइज के हों। छोटी जुराबें जो आती है ना, स्पोर्ट्स की बोलते हैं शायद उनको, वो आप लोग पहन सकते हो, ठीक है ना। जूते पहन सकते हो, सैंडल पहन सकते हो, ठीक है ना, लेकिन जूते, सैंडल और वो हो टखनों के बराबर हो, एंकल तक के पहन करके आ सकते हैं, ठीक है साथियों। बता दिया, सर्दी है, जूते पहन लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को बता दी है। सिख धर्म वाले अभ्यर्थियों के लिए हमने बता दिया है, कृपाण वगैरह आप लोग पहन के आ सकते हो, जो भी आपके धर्म की चीज़ें हैं वो, ठीक है दोस्तों। अब ये सारी चीज़ें आ गई हैं आप लोगों के लिए दोस्तों। अब जो है हम नेगेटिव मार्किंग पर बात करने वाले हैं, ठीक है। देखिए एक बटा चार निगेटिव मार्किंग है, एक बटा चार निगेटिव मार्किंग है। गलत जवाब दिए जाने पर प्रति प्रश्न नकारात्मक जीरो एक अंक काटा जाएगा। अब इसको या तो ऐसे समझ लो, आप लोगों को चार नंबर का एक सवाल है, कितने नंबर का है? चार नंबर का, ठीक है साथियों। तो एक गलत करोगे एक अंक, दो करोगे दो अंक, तीन करोगे तीन अंक और चार करोगे चार अंक। तो कहने का मतलब ये है, अगर आप लोगों ने चार सवाल गलत भर दिए, मान लो ए बी सी डी में से भर दिया, ए बी सी डी में से चार सवाल गलत भर दिए, तो जो आप लोगों के सही सवाल थे उसमें से एक सवाल पूरा हो जाएगा ख़त्म। तो एक सवाल कितने का है? चार अंकों का है। अब या तो आप इसे ये समझ सकते हो कि एक गलत करने पर एक अंक कम हो जाएगा, या फिर आप लोग ये समझ सकते हो कि चार गलत करने पर एक सवाल पूरा चार अंकों का चला जाएगा। बात वही है, यानी कि चार गलत करने पर एक पूरा सवाल जो चार अंकों का था वो खत्म, या फिर इसको आपको ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक गलत करा तो एक अंक कम, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों का चार नंबर का एक सवाल है और चार सौ नंबरों का पेपर है। कितने का है? सौ सवाल आएंगे और चार सौ अंकों का पेपर होगा। ठीक है साथियों, ये निगेटिव मार्किंग की बात हो गई। नब्बे मिनट आप लोगों को मिलेंगे। अब दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है कि जो सवाल पहले आते हैं आप लोगों को, एट फर्स्ट जो सवाल पहले आ रहे हैं उनको हल कर दीजिए। ठीक है, उनको हल कर दीजिए। एक और गलती नहीं करनी आप लोगों को कि कई बार क्या होता है, अभ्यर्थी ये जैसे ओ एम आर सीट है या फिर पेपर है, उसमें क्या करते हैं, टिक लगा लेते हैं। जैसे ये सवाल था, इसमें मान लो ब पे लगा लिया उन्होंने टिक, पेपर में लगा लेते हैं ऐसे, फिर उसने दूसरे में द पे लगा लिया, तीसरे में स पे। ऐसे क्या करते हैं, पहले आप लोग सवालों पे टिक करते हो पेपर में ही, पेपर में ही क्या कर लेते हो, टिक कर लेते हो, ये इसका उत्तर, ये इसका उत्तर, ये इसका उत्तर, इसका उत्तर, इसका उत्तर। फिर क्या करते हो आप लोग पूरे सौ सवालों तक चले जाते हो और उनके टिक कर लेते हो। फिर आप लोग अपनी ओ एम आर सीट उठाते हो, ये ओ एम आर सीट आप लोगों ने उठा ली, इधर आप लोगों ने वो पेपर पे टिक किया हुआ था, पहला दूसरा सवाल में क्या क्या उत्तर आप लोगों ने पेपर पे लगा लिया छोटे छोटे में मार्क करके, फिर आप लोग अपनी ओ एम आर सीट में भरते हो। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। कैसे करना है फिर, ये आप लोगों का पेपर है, ये आपकी ओ एम आर सीट है। ठीक है, यहाँ प्रश्न देखा, उसका उत्तर मान लो पहले सवाल का उत्तर आप लोगों में बी आया, ठीक है, और दूसरे सवाल फिर आप लोगों को तुरंत ओ एम आर में उस गोले को काले करना बी के ऊपर देख करके। ठीक है साथियों, ओ एम आर जो सीट है उसमें रोल नंबर गलत ना भरें। क्या रोल नंबर गलत ना भरें, बड़ी सावधानी से भरना है। ठीक है, बिल्कुल नो टेंशन होकर के, बेफिक्र होकर के रोल नंबर वगैरह भरने में गलती ना करें। तो सवाल आप लोगों को ऐसे हल करने हैं परीक्षा में, पेपर पर पहले टिक मत करो, जो सवाल आप लोगों को पता है उसका उत्तर मान लो ब आ रहा है, स आ रहा है, वो भर दो तुरंत ही। मान लो बीसवें सवाल का उत्तर आपको पता है कि इसमें आएगा बी, तो बी पे टिक कर दो तुरंत। उसमें भी, उसमें आप लोग पेपर, पे, पेपर में बाद में कर लेना, ये गलती मत करना। ठीक है, किस तरीके से हल करना है, पहले पेपर में टिक मत करना, जो आ रहा है उसको भर दो, उसके बाद अगले सवाल पर चले जाओ। पहले जो आ रहे हैं वो सवाल हल करने हैं। ठीक है साथियों, फिर उनको गिन लेना कितने हो गए। ठीक है ना भाई, ज़्यादा निगेटिव मार्किंग में भी नहीं जाना है। ठीक है साथियों, अब ये तो हो गई बात आप लोगों की इसकी। ANM में भी यही बात है, ANM में भी वही चार अंक का एक सवाल है और इसमें भी एक बटा चार निगेटिव मार्किंग और वही नब्बे मिनट ANM में होंगी, ठीक है ना, परीक्षा के लिए। ठीक है साथियों, ये चीज़ें हो चुकी है ना, अब सारी चीज़ें समझ में आ गई निगेटिव मार्किंग क्या है। क्या कि चार सवाल गलत हुए तो एक सही में से पूरा सवाल उड़ जाएगा, ठीक है ना, मैंने समझा दिया किस तरीके से। अब दोस्तों जो है यहाँ पर आप लोगों को जो पांचवा ऑप्शन है उसके बारे में बता देता हूँ। देखिए पांचवा ऑप्शन के बारे में बता देता हूँ, ये देखिए आप लोगों को दोस्तों, जैसे ये सवाल आएगा आप लोगों का, ठीक है, पांचवा ऑप्शन किस तरीके से आएगा, ऐसे आएगा। मान लो ये सवाल है आप लोगों के सामने, अब आप लोगों को ए, बी, सी और डी और ई, ये पांच ऑप्शन नजर आ रहे हैं। अब आपको मान लो इसका उत्तर मान लो ए है इस सवाल का उत्तर, ठीक है, मैं इसको हल नहीं कर रहा हूं, अपनी तरफ से ऐसे बता रहा हूं, कभी ये कह दो कि गुरुजी को तो सवाल भी नहीं आता। तो ये आप लोगों को क्या करना है, जैसे ये पांच ऑप्शन दे दिए, ये सवाल नंबर ये है आप लोगों का। अब आप लोगों को ए, बी, सी और डी, पहले तो आप लोग ये देखें कि आपको इसका उत्तर क्या आ रहा है। मान लो आपको बी है तो इसमें बी भर दीजिएगा, क्या भर दीजिएगा, इसमें बी भर दीजिएगा। मान लो इसका उत्तर आपको नहीं पता, आप लोग तुक्का भी नहीं लगाना चाहते, क्या तुक्का भी नहीं लगाना चाहते कि यार क्यों गलत करूं फालतू में, मुझे तो ना ए का पता, बी का, सी, डी, इनमें से मुझे तो कोई भी नहीं पता, मुझे तुक्का नहीं लगाना। तो आप लोगों को क्या करना है, उसमें ई भर देना है, ठीक है, क्या करना है, ई भर देना है। ई उसी प्रश्न में भरना है जिसका आपको उत्तर नहीं आता हो या उस सवाल को आप लोग हल नहीं करना चाहते हो। ये चाहते हो कि यार नहीं मैं इसे नहीं करूंगा क्योंकि निगेटिव मार्किंग है, इसमें मेरे को दिक्कत होगी नेगेटिव में, मैं नहीं करना चाहता, उसी में ई भरना है, ठीक है। अब मान लो जैसे ये सवाल हैं, सौ सवाल हैं साथियों, कितने, सौ। अब सौ सवाल में से मान लो आप लोगों को अस्सी सवाल आते हैं, उसमें आप लोगों ने ए, बी, सी और डी में से भर दिया, चार में से भर दिया। अब बीस बच गए, कितने, बीस सवाल, कितने बच गए, बीस सवाल। अब बीस सवाल आप लोग हल नहीं करना चाहते, यानी कि बीस सवालों के आपको उत्तर नहीं पता कि भाई उनमें ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या डी आएगा, इन चार में से आपको नहीं पता। तो जो बीस सवाल आप लोगों के थे और आप लोग उनको हल नहीं करना चाहते, उनमें आप लोग बीस सवाल में तुक्के भी नहीं मारना चाहते कि नहीं भाई मुझे तो इसमें कुछ नहीं भरना, भाई मैं तो नेगेटिव में चला जाऊंगा या चली जाऊंगी, तो आप लोग उसमें आंख बंद करके ई भर देना। क्या, आंख बंद करके ई भर देना। ई सिर्फ उन्हीं सवालों में भरना है जो आप लोगों को उनके उत्तर नहीं मालूम या आप लोग उनमें तुक्का नहीं देना चाहता। अगर आप लोग मान लो इसी सवाल में तुक्का मारना चाहते हो कि यार इसका मान लो सही उत्तर तो ए हो जाए, मान लो सही उत्तर तो मान लो ए है, और आप इसमें चाहते हो कि यार तुक्का मार दूं, तो तुक्का जिसमें लगाना चाहते हो उसमें ई नहीं भरना भाई, तुक्के में फिर चार में से भरना है। समझ गए मेरी बात? ई कब भरना है, जब उस सवाल को आप लोग हल नहीं करना चाहते, इस तरीके से आएगा। पांचवा जो ऑप्शन है वो किसी भी सवाल का उत्तर नहीं होगा, यानी ई ऑप्शन जो है किसी भी सवाल का उत्तर नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखें। ठीक है साथियों, तो ई ऑप्शन के बारे में बता दिया है। ई उन सवालों में भरना है जहां आप लोगों को वो सवाल हल नहीं करना चाहते हो तभी। ठीक है दोस्तों, ये देख सकते हैं पांच विकल्प दिए जाएंगे। पहले चार विकल्प ए बी सी डी होंगे और पांचवा विकल्प अनुत्तरित प्रश्न से होगा, यानी कि उस सवाल को आप लोग हल नहीं करना चाहते, उसका कोई उत्तर नहीं देना चाहते, इसलिए आप लोग उसमें ई भरेंगे। ठीक है, अब दोस्तों क्या करना है, ये जो ई भरने हैं, ई अगर नहीं भरोगे, मान लो सौ सवाल हैं और उसमें से आप लोग पंद्रह सवाल छोड़ दिए बगैर ई भरे, तो आप अयोग्य हो जाओगे। क्या हो जाओगे? अयोग्य। इसलिए जो सवाल आप लोगों को नहीं आते, जिनमें आप लोग निगेटिव नहीं करना चाहते कि यार मैं तो निगेटिव में चला जाऊंगा, मैं नहीं करना चाहता, मैंने सत्तर सवाल बिल्कुल एक्यूरेट सही कर दिए हैं, अब मेरे जो तीस सवाल हैं, तीस सवालों में या तो आप लोग तुक्का लगाएं, अगर आपको लगता है कि यार इसमें ए और बी में से है तो तुक्का मार सकते हो, और जो सवाल जिनमें तुक्का भी नहीं लग रहा, कुछ पता ही नहीं चल रहा इनका हल क्या है, तो उसमें ई भर देना। ठीक है भाई, ई कब भरना है? जब आप उस सवाल को हल नहीं करना चाहते, उस सवाल का आपको उत्तर नहीं पता, तब आप लोगों को ई भरना है। ठीक है साथियों, ध्यान रखें दस प्रतिशत यानी कि सौ में से दस सवाल या दस से ज़्यादा सवाल अगर आप लोगों ने बिना किसी उत्तर के यानी कि ई ऑप्शन भरे बगैर छोड़ दिया तो दिक्कत होगी, यानी कि आप अयोग्य घोषित कर दिए जाएंगे। ई कब भरना है दोबारा से बता रहा हूं, जब आप उस सवाल को हल नहीं करना चाहते, उस सवाल का आपको उत्तर नहीं पता, तब ई भरना है। इस बात को ये ना समझना कि भाई ई तो दस सवालों में भर के आना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ई सिर्फ उन्हीं सवालों में भरना है जिनका आपको उत्तर नहीं पता, यानी कि सौ सवाल है, मान लो कोई किसी ने पचानवे कर दिए, ठीक है, ए बी सी डी में से पचानवे भर दिए, बचे पाँच, तो उन पाँच में ई भर देना। ठीक है, उन सवालों में ई भरना है जिनका ए बी सी डी के अलावा आपको उत्तर नहीं पता कि यार क्या पता नहीं ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा, उनमें ई भरना है। ठीक है साथियों, ये हो गई बात आप लोगों के ई ऑप्शन की। ठीक है, अब किसी को दिक्कत है ई ऑप्शन को लेकर के वो, अब जो जी एन एम वाले अभ्यर्थी हैं, जी एन एम वाले अभ्यर्थी हैं, वो ध्यान रखें, आप लोगों का जो एडमिट कार्ड था वो आप लोगों का वेबसाइट वाला चलेगा या फिर आप लोगों ने S S O I D से डाउनलोड किया था वो चलेगा। कौन सा? जी एन एम वाले, सिर्फ और सिर्फ जी एन एम वाले, एस एस ओ वेबसाइट, इन दो में से डाउनलोड किया हुआ जी एन एम अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र चलेगा, जो आप लोगों को व्हाट्सएप पे भेजा गया था पच्चीस जनवरी को।
वो नहीं चलेगा, उसको आप लोग फाड़ के फेंक दो। जो व्हाट्सएप पे मिला था आप लोगों ने निकलवा लिया उसे, उसका प्रिंट आउट, तो उसे फाड़ करके फेंक दो ताकि दिक्कत ना हो। कभी ऐसा ना हो कि आप लोग व्हाट्सएप से निकलवाया हुआ लेके चले जाओ परीक्षा केंद्र पे और फिर आप लोगों को दिक्कत हो, ठीक है। तो जीएनएम वालों के लिए ये है कि एसएसओ आईडी और वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ प्रवेश पत्र ही चलेगा साथियों, वो लेकर के आप लोगों को जाना है। अब ई ऑप्शन हमने बता दिया किस कंडीशन में भरना है। जब आपको उस सवाल का उत्तर नहीं पता, उस सवाल को आप लोग हल नहीं करना चाहते, उसी कंडीशन में ई भरना है। और 100 सवाल आएंगे, 100 में से ध्यान रखें कि आप लोग 10 से अधिक सवालों में अगर ई नहीं भरते हैं, ठीक है, उनको हल नहीं करते हैं, कोई भी ऑप्शन नहीं भरते हैं पांच, पांचों ऑप्शन में से, तो समझ लो आप अयोग्य घोषित हो, ठीक है। इसलिए ध्यान रखें, जिसमें कुछ भी नहीं आ रहा आपको यार, उसका उत्तर ही नहीं पता, तो ई भर देना। जिसको आ रहा है वो उन चारों में से भर देना, ए बी सी डी में से, ठीक है साथियों। परीक्षा का ड्रेस कोड हमने बता दिया है। अगर आप लोग दोस्तों ई ऑप्शन नहीं भरेंगे, मान लो ऐसे छः सवाल थे, मान लो छः सवाल थे, चौरानवे सवालों के उत्तर आप लोगों ने भर दिए ए बी सी डी में से, सवाल है सौ, आप लोगों ने छः सवाल छोड़ दिए, उसमें ना ए भरा, ना बी, ना सी, ना डी और ना ई, तो जो छः सवाल आप लोगों ने छोड़ दिए थे जिसमें कोई भी गोला आप लोगों ने काला नहीं किया, तो उसके आपके दो अंक काट दिए जाएंगे। यानी तीन अंक अंक सवालों में ई अगर नहीं भरा तो फिर दो एक अंक कटता है, ठीक है, एक बटा तीन है। और वैसे निगेटिव मार्किंग क्या है आप लोगों की, एक बटा चार है, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं बस पास की, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, राज्य सरकार की जो हर एक भर्ती परीक्षा होती है उसमें फ्री बस पास की सुविधा दी जाती है, इसमें भी रहेगी। लेकिन दोस्तों आज शाम तक या कल तक जो है प्रेस नोट आ जाएगा, मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर या इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जो है वो जानकारी उपलब्ध करा दूंगा, ठीक है ना। क्योंकि अपने विश्वास पर, अपने बिहाफ पर कह रहा हूं कि फ्री बस सुविधा आप लोगों को मिलेगी। इसके लिए आप लोगों को एडमिट कार्ड दिखाना होगा। क्या दिखाना होगा? एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड, ठीक है। क्योंकि दूर दूर ज़िले से सेंटर आए हैं तो बस का किराया बच जाएगा, रोडवेज का, रोडवेज फ्री होगी और कोई नहीं होगी भाई, कभी प्राइवेट में कहने लगो फ्री है रोडवेज बस। तो इसका जो आदेश आएगा ना फ्री बस वाला, वो मैं आप लोगों को डाल दूंगा, जैसे टेलीग्राम पे आया पता चला, मैं इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे दूंगा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी, इस टेलीग्राम चैनल पर भी, ठीक है। तो वो आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी फ्री बस की। कट ऑफ अंक पर बात कर लेता हूँ साथियों। देखिए जो एएनएम की भर्ती परीक्षा है तीन हज़ार अट्ठावन है और तेईस सौ अड़तीस जो पद हैं वो जीएनएम के हैं। दोस्तों देखिए दोनों ही भर्ती परीक्षाएं एएनएम में कट ऑफ जो अंक हैं वो यहाँ पर मुझे लगता है थोड़ा कम रहेगा जीएनएम में, क्योंकि इकहत्तर हज़ार के आसपास फॉर्म है शायद, तो इसमें थोड़ा टफ रहेगा, ठीक है। तो कट ऑफ आप लोग ये देख मान के चलो कि जो आरक्षित वर्ग हैं, आरक्षित वर्गों से मेरा मतलब है एस सी एस टी, ठीक है, S C S T, O B C, M B C, E W S C, ये सारा। तो जर्नल का मान के चलो कि अभी मैं मोटा मोटी तौर पर बताऊं तो ये मान के चलो सत्तर, बहत्तर या चौहत्तर सवाल आप लोग मान के चलिए कर्मचारी बोर्ड का, ठीक है, जी एन एम के लिए, ठीक है। ए एन एम के लिए जहाँ तक मेरा मानना है जर्नल कास्ट का ए एन एम के लिए लगभग छियासठ अड़सठ, ये मेरा आंकड़ा बता रहा हूँ, इसमें दो चार बत्ती ऊपर नीचे हो सकते हैं, बाकी कैटेगरी के इससे थोड़ा डाउन, क्योंकि पेपर जो बिल्कुल सरल आने वाला है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखें, कट ऑफ जो अंक है ए एन एम में थोड़ा डाउन रहेंगे, मुझे ऐसा लगता है खुद से, जी एन एम में कम नहीं रहने वाले, ठीक है। तो इस बात का भी ध्यान रखें, ठीक है। तो अच्छे से अच्छे संख्या में सवालों को हल करें और निगेटिव मार्किंग में जो होशियार बच्चे हैं, ठीक है, मान लो किसी ने बयासी या पिचासी सवाल हल कर दिए एकदम एक्यूरेट, तो फिर वो नेगेटिव करने का रिस्क ना ले, ठीक है, वो नेगेटिव करने का रिस्क ना ले, फिर आप लोग ई भर देना, ठीक है। जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं और जिसको तुक्के मारने हैं ना भाई कि मेरी तरह कोई तैयारी करी नहीं कि यार चलो ठीक है आनंद लेते हैं परीक्षा के, तो आप लोग सौ सवाल हैं भाई कुछ भी भर देना फिर ए बी सी डी में से, ठीक है ना, और किसी को नहीं पता वो ई भर देना, ठीक है दोस्तों। तो ये जानकारी थी। समय का दोस्तों विशेष ध्यान रखें। ड्रेस कोड हमने बता दिया, घर से आप लोग किसी भी तरीके के कपड़े लत्ते पहन करके जाओ। परीक्षा में जो चीज़ें मैंने बताई हैं उसका ध्यान रखना है। आधार कार्ड आप लोगों को लेकर के जाना है, फ़ोटो लेकर के जानी है, एडमिट कार्ड लेकर के जाना है, ठीक है दोस्तों। ये सारी चीज़ें आप लोगों को परीक्षा में चाहिए। दो नीले पेन ले जाना ताकि आप लोग का अगर मान लो पेन चलना बंद हो जाए परीक्षा में तो फिर ये बच्चों की तरह थोड़ी ना मांगेंगे स्कूल कॉलेज में कि यार पेन देना जल्दी से जल्दी से दे दे, पेन ख़त्म हो गया। तो दो पेन लेके जाने हैं, ठीक है साथियों। तो ये चीज़ें ध्यान रखने के लिए बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। ड्रेस कोड हमने बता दिया है, तमाम चीज़ें मैंने बता दी हैं, एक भी चीज़ नहीं छोड़ी है आप लोगों को बताने के लिए, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें बता दी हैं। एक बटा चार निगेटिव मार्किंग है दोनों भर्ती परीक्षाओं में। सिंपल पेपर आने वाला है, पेपर को लेकर के चिंता मत करना। सबसे पहले पेपर जब आए आप लोगों के हाथों में तो उसे आराम से, ठीक है, आराम से उसे एक दो मिनट के लिए थोड़ा अपनी जो सांस है उनको थोड़ा आराम आराम से चलानी है। ऐसा नहीं है घबरा गए यार ये क्या पेपर आ गया, चिंता नहीं करनी। किसी को चिंता होने लगे, पेपर को घबराहट होने लगे तो गिनती बोल लेना उल्टी, ठीक है, दस नौ आठ सात छः पाँच इस तरीके से, ठीक है ना, उल्टे स्तर से गिनती बोल लेना एक दो सेकंड पाँच सेकंड के लिए, ठीक है। आराम से अपने दिमाग को ठंडा रख के बड़ी इत्मीनान के साथ, बड़े प्यार के साथ आप लोगों को परीक्षा देनी है, ठीक है। किसी का पेपर अगर ख़राब भी हो जाए परीक्षा के बाद तो वो भी गलत स्टेप ना उठाए कि यार मेरा तो सब कुछ खत्म हो गया, क्योंकि ये एक महज परीक्षा है, ठीक है, नौकरी के लिए परीक्षा है, जीवन की परीक्षा नहीं है, ठीक है। इसलिए सबसे ज़्यादा कीमती आप लोग खुद हैं, इसलिए पेपर गलत भी हो जाए तो चिंता नहीं करनी, कोई और तैयारी कर लेंगे।
मेहनत मजदूरी करके खा लेंगे, लेकिन पेपर के गलत होने पे, बिगड़ने पे आप लोगों को चिंता नहीं करनी, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें। और जो सर्दी है वो सब सर्दी का समय है, जहाँ पर भी आप लोग रुकें अपने रिश्तेदारों के पास, दोस्तों के पास, किसी बस स्टैंड पर, किसी रेलवे स्टेशन पर, तो ध्यान रखें, अपने सामान का ध्यान रखें, अपना खुद का ध्यान रखें कि सर्दी ना लगे, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी, मेरी शुभकामनाएं हैं RNS Education News की, आप लोगों को शुभकामनाएं हैं कि आप सभी सफल हों। और दोस्तों परीक्षा के लिए आप लोगों को शुभकामनाओं के साथ फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा आपको ये वीडियो आप लोग ज़रूर बताएं। क्या आरएनएस एजुकेशन से बेस्ट कोई ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन एक एक वीडियो बना करके दे और हर चीज़ आप लोगों को बड़े इत्मीनान के साथ समझाए। तो आरएनएस के बारे में लिखिएगा, इस वीडियो के बारे में जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में कि किस तरीके का वीडियो है आप लोगों को लगा, और इसे शेयर कर दीजिए सब तक। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।